तैयारी कैप्टी ऐसा क्यों बोल रहा हूं सभी आउपसे नबोव लेडर्स हम सब को पता है अगले मैंने हमारा फास्ट्रैक का और पार्ट फाइंडर का वर्फिस लॉंचिंग बोख और हर बार की तरह हर फास्ट्रैक में हर पार्ट फाइंडर में कुछ नई चीजे कमपण देखी है वैसे आगले आने वाले फास्ट्रैक में बहुत ही जादा भीचर्स कमपणी ने किया है उसको देखने के बाद यह समझ में आता है अगर कोई भी लीडर सही तरीके से प्लानिंग करेगा और वो प्लानिंग को एक्जिक्यूट करेगा तो डिसेंबर तक मतलब प्लानिंग कोई भी लीडर तो वो जो पाथफेंडर आ रहा है जो फास्ट्रैक आ रहा है उसमें कुछ चीज़े एलसी है जो आपकी एक बहुत अच्छी टीम बनाएगा और एक्जामपल जो इंसेंट्व मिलता है प्लिगिनार एलस से लेके उपर कर वो इंसेंट्व आने तो हमको जन्रेशन मिलता है यह जन्रेशन की वजह से कम ट्रणऊर में भी क्या पैस्ट्रेश न्योंट होती है तो अभी तक का आने वाले सबसे ज ज्यादा सबेने वाला पाथफेंडर आरा इसका उप लोग ले सकते हैं इसके साथ आपके नीचे जितने लोग है उनका क्र मतलब जल्दी से जल्दी चेंग होगा, मतलब फास्ट चेंग होगा, और एक बाता होगा है, कि सभी के लिए ये फास्ट रैक है, मतलब अब ये ज्यादा डीटेल में नहीं पता सकता हूँ, लेकिन मैं इतना जरूर बोलूगा, आपके नेटवर्क में जितने लोग है, सभी क के लिए ये फास्ट रैक है, और ये फास्ट रैक में आपकी टीम से मैक्सिमम लोग आने चाहिए, अगर जादा लोग आपके फास्ट रैक में आएंगे, वो मेंटेन करेंगे, तो 101 परसेंट अपता क्या पैजिमेंट होने वारा है, जिन इसकी तैयारी हमको आप भी करने ह तैयारी में क्या करना है, पहली चीज मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, जो मैं हमेशा ही बूलता हूँ, कि जैसी सोच वैसा रिज़र्ट है, इसका मतलब क्या है, आप आपकी सोच बदलो, आप 100% आने वाले डिसेंबर तक क्या पैजियर बनने वाले हो, ये सोच पहली और जैसे ये सोच आती है, आपको आपका नेट्वर्ट दिखना चाहिए, आपके तीम में जितने लोग है, जो एक्टिव लोग है, जो पोटेंशल वाले लोग है, जो लॉयल लोग है, उन सभी लोगों का आप एक ट्री बनाएगे, हो सकता है, उसमें सक्षम असमिता L1 हो L2 हो, क्लब Nets of Actuals हो, पास्ट्रैक वाले लोग हो, इन सभी कोश्टा, सभी लोगों का पैले ट्री बनाएगे, ये ट्री बनाने के बाद ये देखिए, कि हरेक के लिए कुछ ना कुछ तो 100% आने वाला है, अभी से उनके साथ कमिनिकेशन जादा बढ़ाई है, उन लोगो उनको भी इस माहोल में लगे, और तैयारी करनी है मतलब क्या, तो जैसे सोच बदलनी है, वैसे ही हमको जबर्दस प्लानिंग करना है, क्योंकि जिसके पास अच्छा प्लानिंग होता है, वो ही अपना एच्व मेंट कम मेहनत में एच्व कर सकता है, इसलिए हमको प्लानिंग करना है, तो आपके टीम में प्रोवेबल क्लब, नेटस प्लाई हाई ही दुबई व्यवाले कों लोग है? उनके लिए कितना टर्मलब, पाँजिये, ये पहला निकलिये. अगर आपने टीम में कोई है तो उसका कितना target बाती है वो निकल ये और तीसरा ये खास चीज देखिए कि आपकी टीम में इस मेने में जादा से जादा सक्षम असमिता लेवल वन हैच्च वर्स होने चाहए तो ऐसे कौन-कौन लोग है जिनका एडियम हुआ है जिन्होंने ल जन्रेट ही है और उनकी guest activity आपने है अभी guest activity online हो सक्षिए है, offline हो सक्षिए है जैसा आपके पास है और आपके लोगों के पास situation है वो सिसाफ चेकी है और ये ध्यान रखिए कि आपकी टीम में maximum लोग सक्षम असमिता लेवल वन होने चाहिए तो मैं बोलूँगा minimum से minimum आपक आपका तयारी हो जाएगा CAP का और अगले मैने जब फास्ट्राइट pathfinder launch होगा यही टीम को लेकिए आप maximum लोगों का फास्ट्राइट में admission कर सकते हो और आपका CAP भी achievement कर सकते है तो हमको कल करे सो आज, आज करे सो अब अभी से हमको planning में जुड़ना है आपके support के लिए, आप आपके seniors, आपके mentors, पूरा company management आपके कुछे खड़ा है, wish you all the best, thank you, thank you very much.